तो गाइस कैसे हो आप सब सब्सक्राइब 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 के एक और ब्रैंड न्यू MIUI 11 के वान आप दे बेस्ट इप्स और ट्रीक्स और मोडिफिकेशन के विडियो सीरीज के ऊपर इस वीडियो में आप सब MIUI और शाम डिवाइस यूजर के लिए लेकिया हूँ ऐसे एक परफिक्ट अमेजिंग धासू ट्रीक जिसे यूज करके आप अपने MIUI 11 डिवाइस या शाम डिवाइस का जो कॉलिंग स्क्रीन होता है आप उसे पूरे तरीके से चेंज या पूरे तर करके रख देगा तो फिट से लिए देख लेते कैसा है कॉलिंग स्क्रीन कैसा है इसका पॉफरमेंस और कैसा है इसका मोडिफिकेशन इस वीडियो पर सोदाव ड़नी मोस्टिंग टाइम लेट्स रोल दा इंट्रो सबसे पहले तो गाईस मैं आप सबसे एक थोटा सा रिकोष्ट करना चाता हूँ प्लीज इसे ध्यान से सुनना अगर आपको एक ओलिंग स्क्रीन चेंजिंग के वीडियो किसी भी जगह से थोड़ी सी भी पसंद आ जाए तो प्लीज गाईस आप इस वीडियो को एक लाइक कर देना क्योंकि आपके एक लाइक से मेरे को बहुत ही ज़ादा खुशी और मोटिवेशन मिल जाता है मेरे को नेक्स्ट वीडियो बनाने में सो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते आपको सारे स्टेप बता देता हूँ आप प्लीज इसे लास तक देखना सबसे पहले तो अगर आपको कॉलिकेशन की लिंक दूँगा उसे आपको सिंप्ली डाउनलोड एन इस्टोल कर लेना होगा उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन पे और एक जिप फाइल का लिंक मि जो निक्स काम करना होगा, स्म्опас सिंप्ली अपने जो अप्लीकेशन को डौनलूड किया है, स्म्पली उस अप्लीकेशन को आपको उपिन कर देना होगा, उसके बाद आप जब उपिन करोंगे तो आपको कुछ इस तरीके के इंटरफेस अब को शो ऋजाएगा, आपको यहा पर three dots पे जो उपर line है horizontal इस पर आपको tap करना होगा एंदन जाना होगा settings पर उसके बाद आपको second number पे जो option है आपको tap कर देना होगा एंदन यहाँ पर सबको कुछ permission को allow करना होगा ताकि आपका application smooth तरीके से चले कोई भी problem वगर ना आए इसलिए सबसे पहले आपको tap करना होगा so on lock screen पर दो आपको cross mark देखने को मिल जाएगा इन दोनों को यह आपको accept कर लेना होगा या इसे on कर लेना होगा मैंने यहाँ पर देख सकते हो on कर लिया है उसके बाद आपको click करना होगा allow auto start पर एंदन यहाँ पर से application को find करके auto start के इसे running कर दे ना होगा मैंने आपको description पर जो link दिया था portrait video wallpaper का उन में से ही आप किसी एक को use कर सकते हो और अगर आप चाहते हो किसी दूसरे को use करना तो आप video shoot करके या आप अपने phone से भी किसी video wallpaper को set कर सकते हो जैसे मैं OnePlus के इस live wallpaper को choose करूँगा and then आपको यहाँ पर एक title देने के लिए आप यहाँ पर कुछ भी type कर सकते हो जैसे मैं आप पर कुछ भी type कर दूँगा and set as vtune इस पर आपको tap कर देना होगा and then यहाँ पर set for all पर click कर देना होगा बस आपका video wallpaper हो गया था यार अब अब अगर अपके phone में कोई भी बंदा call करेगा तो आपको कुछ इस तरीके के screen देखने को मिल जाएगा जो MIUI 11 से काफी जादा हटके और काफी जादा खतरनाक type का है अब बात कर लेते हैं आप अपने dialer skin को कैसे change कर सकते हो तो dialer skin को change करना काफी जादा आसाने आपको यहाँ पर सबसे उपर देखने को मिल जाएगा dialer backgrounds करके आपको इस पर tap कर देना होगा अगर आपको यह dialer background को option नहीं आ रहा है तो आप थोड़ा सा इधर उधर swipe कर लेना आपको यह option देखने को मिल जाएगा इस पर tap करने के साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर काफी सारे dialer के background देखने को मिल जाएगा जिसे आप लगा सकते हो अगर आप जाओगे my background के section पर आपको यहाँ पर add background का option मिल जाता है अगर आप इस पर tap करोगे तो आपका gallery से ही आप कोई भी एक portrait photo को उठा के आप अपने background में डाल सकते हो या background में add कर सकते हो इस application में आपको बहुत सारे और भी lots of features and customization मिल जाता है जो कि मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो बहुत ही जादा लंबा हो जाएगा उससे अच्छा होगा आप इस application को एक बार try करो अंदर जितने भी मैंने live wallpaper की collection दिया है सब को एक एक बार add करो add करके देखो कैस लग रहा है एंदर इस application को पूरा modify करके देखो आपको कैसा लगता है and comment section में मुझे जरूर से बताना आपको एक कमाल का application कैसा लगा जाते जाते इस वीडियो को प्लीज एक like करके जाना so guys इस वीडियो को last तक देखेंगे लिए आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आ